अगर प्रयासों के परिणाम परफेक्ट चाहिए तो लगातार बिना रुके मुश्किलों से जूचना पड़ता है अर्चनों को घुटने टेकने की वज़े बनाने की बज़ाए उन्हें फांद कर भविश्य की तरफ देखना चाहिए सेयार हुजा अरुब रफ उन्हें दुटने जुटने है अरुब दोजब धांद कर दोफे प्राम हाम कि बार करोदे मुटने मुटने लुटने की वज़ है प्रफे उन्हें तर रहा है एद झड़残शी cred ग्खचच झट कि प्धचचचच़ ँमाटव गफचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचच 6 ā़ 2 10 9 कोई शुराग नहीं, कोई लीड्स नहीं कई दिनों के बाद भी तहकीकात कुछ ज़्यादा आगे नहीं बड़ी ये मर्डर केस मेहज एक फाइल बनने जा रहा था अनसुल्जे केसिस के धेर में एक और फाइल अनसुल्जे केसिस क्या होते हैं, वो केसिस जो इंतजार कर रहे हैं किसी ब्रेक्थ्रू का पर अनसुल्जे केसिस क्लोज नहीं हो सकते, क्रिमिनल केस तभी क्लोज होता है जब अदालत अपना फैसला सुनाती है और विक्टिम को इंसाफ मिलता है सब क्राइम सीन पे कोई क्लू नहीं, इंवेस्टिकेशन का कोई फॉरवर्ड मॉमेंट भी नहीं, मतलब परफेक्ट क्राइम मैंने ऐसा नहीं कहा in fact investigation है कहा त्यार है perfect crime के भ्रम को तोड़ने कह perfect crime होता ही नहीं हर criminal कोई ना कोई ऐसी गलती जरूर करता है जो उसे पकड़वाती है investigation का सबसे बड़ा इंतिहान होता है उस एक टूप होल को ठोड़ना वेरी नाइस आज से ये हमारा घर है वेल्कम होम पर ऐसा नहीं है कि वो गल्ती अपने आप आकर आपकी गोद में गर जाती है अचानक एक महनती और शार्प इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को हमेशा लगे रहना पड़ता है दिमाग, कान, आँख हमेशा खुला वो सुराक के साई को भी नदर अंदाज नहीं कर सकता पर जब कोई केस ऐसा हो जिसमें लीड मिलना इंपॉसिबल लगे आपके पास कोई ऐसा केस आया सर जहां ब्रेक्ट्रू मिलना ही मुश्किल लग रहा हाँ हाँ होता है प्रेशर में क एक मेना पहले का राना गांज हिमाचल परदेश जहां मेरी पोस्टिंग है हड़ी आप लोग्स हड़ी है हड़ी है वड़ी है वड़ी है वड़ी है वड़ा मटी है सर्फ बॉडी पर से दस सिम काद्स मिले हैं दस सिम काद्स यह साफ और को इडेंटिफिकेशन है नहीं साफ दरसल आइडेंटिटी मिटाने की कोशिश की गई है केहरा बुरीतर से बिकाड़ दिया गया है जा कुछ रिचला कर और सिर पर भी गहरावार हुए सर्फ जब मैं काम पर जा रहा था तब देखा ही से पहले मुझे लगा कोई पीकर पड़ा है पर जब पास गया तो यह खून देखा तब लगा आप मामला कुछ और है यह ही राना गंज का रहने वाला नहीं सर हमारे राना गंज का तो नहीं लगता है सर्व आप में से कोई जानता है सरब आप लोग में सर राना गंज में काफ़ी टूरिस्ट फंस्टे वाले गर कई टूरिस्ट में बत और पिज़ी रहते हैं और कई प्राइवेट स्टूजन्स हॉसल भी है राना गंज में ये लड़का कॉलेज वाली उम्र का ही लगता है यंग था एच पचीज से अठाइस के बीच की है आपका अनुवान सही है सर के पिछले हिस्से में किसी बलंट आपजेक्ट से बहुत जोर से वार हुआ है अबे हम यहां क्यों रुक है क्या जगा है ये चेहरे पर वार किसी तेज धारदार हत्यार से किये गए इसकी जेबसे में दस सिंकार्ट्स मिले यानि की दस अलग आइडेंटिटीज हाँ हो थो वाक्ती बताएगा लेकिन फिलहाल हमारे पास एक भी ऐसे अडेंटिटी नहीं जो हमें इस लड़के की कहानी सुने ना जी ये मेरे कभी नहीं रहा यहां अस-पास किसी और के घर में रहा हो मेरे दस से पहले इसे कभी भी नहीं देखा जीनी सब मैंने इससे पहले कभी देखा नहीं अब गिर्दारी लाल से फूछी है लॉज का नाम? वो लॉज नहीं है सब गिर्दारी लाल स्टुटेंट लोगों के लिए हॉस्टल चलाता है कुछ मेला अभी जासको नहीं मड़ें इजो चारो सीम में ये सड़े हुए और बंद है बागी के मैं चेक कर रहा हूँ नहीं साव इफ लड़का हमारे स्टेम नहीं रहता है और नाए कभी रहा था कई और गड़ रिदारी लाल पता नहीं साव इस लड़के को तुम एने इस इलाके में भी कभी नहीं देखा आप दोनों कॉलोजियों में पता कर ली जे हो सकता है आपको बहुंसे कुछ जानकारी मिल जाए दस में से सिर्फ ये दो सिमकार चल लें जी सर ये दोनों सिमकार तीन महीं ने पहले आखरी बर यूद हुए थे मैंने फोन कंपणी से डीटेल्स मंगाई है देखते हैं फोन रिकॉर्ड से क्या पता चलता है इस विक्टिम के बारे में कुछ ता पता चले सर्जी दोनों अजिनिन कॉलेज हो पता किया पर ये बंदा कहीं का भी स्टेंड नहीं है तो फिर कौoll नहीं है पर कहाँ का है बाहर का हो सकता है शाद यहाँ से गुजर रहा होगा और माडा ला गया या फिर यहाँ लाया गया होगा मारने के लिए लोकल तो नहीं लगता हाँ सर मतलब शिमला कांगड़ा दलाउजी और धर्मशाला हर जगा इसके फोडोग्रास भेजी गें सारी डिटेल्स के सार लेकिन कहीं कोई ऐसी मिसिंग कम्लें दरजी नहीं होई है आसपास के सारे एंजिलेनिंग कॉलिजिस को भी स्कैन किया पर कु एड़ी तीन महीनों से कुई भी अक्टिविटी नी और दोनों नमबर्स के रिकॉर्ड्स ब्लंक है एंग दोनों नमबर्स के नाम मिल गए है अब हमारे पास दो नाम है काम करने के लिए है विकास कुपता अमन सिंग दोनों बठिंड़ा के रेजिड़ेंट्स और इन लोगों के लाज ती महने के फोन रिकॉर्ड्स इदम ब्लैंक हैं सर्य एक मिस्लीड हो सकता है हमें गुम्राह करने के लिए सुजाता है मिस्लीड भी लीडी होता है और इस वक्त हमारे हाथ में ये है तो इसी की जांच करते हैं तुम दोनों बठीड़ा जाओ तरह पता करो ये आमन और विकास तीन महिने से इतने खामोश क्यों है सर्थ हलो हां चरण जी जी गुड मॉनिंगा रगु का है मुँ तो शावर में है सब ठीक तो है ना हाँ सब ठीक है रगु से कह दो उसे यहां ना होगा फैक्टरी की डील हो सकती है कुछ खरिदार सामने आया है यह तो अच्छी बात है ठीक है मैं रगु को बोल देती हूँ ओके थैंक यू कह रहे थे तुम्हें जाना पड़ेगा वहां डील साइन करने मैं बात करोंगा उनसे पेपर्स यही भेजने के लिए बोलनुगा फैक्टरी बिग जाएगी तो फंद आ जाएगे पिर हम यही कुछ स्टार्ट कर सकते हैं अपना हाँ हाँ वाइन तुम्हारे माइंड में कुछ है कोई बिजनेस आइडिया एनिफिंग हम मैं सूच रही थी जी विकास गुपता जी हाँ मैं ही हूँ विकास गुपता कौन है यह तुम बताओ तुम्हारा सिम काड नंबर ट्रिपल फॉर फाइव सिक सेवन एट नाइट इस लाश की जेब में था कैसे वो तो मेरा पुराना नंबर है आप चेक कर लिजी तुम्हारा एक साल पहले मैंने चेंज किया ता मेरा नंबर तो तुम्हारा एक साल पुराना सिम काड इस तीन दिन पहले मिली लाश की जेब में कैसे पहुँचा देखी मुझे नहीं मालूम मैं नहीं जानता ये आदमी कौन है मेरी मानिया आप लोग शरत भाई से बात कर लीजिए सिम काड का डीलर है मैंने उसी से ये सिम खरीदा था और उसी को रिटर्न करके ये नया वाला लिया दूसरी कमपनी का एक बड़ी ठीक से देखकर बताओ तुम वाकी में इसे नहीं पचानते नहीं सर मैं नहीं जानता ये कौन है सर इस्विकास गुप्ता पर नजर रखवाती हूँ लगता है दूसरा बंदा अमन सिंग भी वही जवाब देगा जो उस्विकास गुप्ता ने दिया था थे वही जवाब का क्या मतलब मैडम वही जवाब जो हम तुमसे एक्सपेक कर रहे थे मैं इस आदमी को नहीं जानता मैडम और बेडी समझ में यह नहीं आ रहा कि जो सिंकाट मैंने चै मैंने पहले डिसकनेट किया था वो इस आदमी के हाथ कैसे लग गया अब तुम यह भी का होगे कि तुमने नया से मिसले लिया क्योंकि कोई दूसरी कंपनी सस्टी दील उफ मैं इस आदमी को पचानते हो सर मैं इस तस्वीर को देखकर ही बता रहा हूं मैं इस आदमी को नहीं जानता सुजाता है यह जो विक्टिम है हमारा कुछ अजीब निया इसके बार है विकास गुपता और अमन सिंग कह रहे हैं कि इसे जानते नहीं लेकिन जब इन्होंने फोटो देखा तो इनके एक्स्प्रेशन से मुझे लगता यह दोनों तच नहीं भूल रहे हैं इस आदमी का स कि एक मरावा बंदा शारत इसके जेब में से मिद्द्द ुस मिर्णिक वरामद है फिसमें से दो सिंकार्ट इसी मोलने में रहने वाले रोए गड़कों के अमन सिंह और विकास गुपता जिन्हों ने तुम से यह सिम कार्ड लए तुम्हें नहीं सिम कार्ड लह अब तो इ मुझे यह बताओ शरत तुम्हें एक्टिवेट करने के लिए मुझे लॉक अप में तुम्हें कितना तोड़ना पर है मेरे समझ में बिल्कुल नहीं आ रहा है यह कैसे हुआ सर कसम खाता हूं मैं इस बंदे को नहीं जानता अमान और विकास ने तुम्हें सिम कार्ड लोट आए तो तुम्हारे हाथ से यह इसकी जीब में कैसे पहुँच गए सिम कार्ड कोई खुले पैसे तो होते नहीं है सर गलती हो गई मतलब हो सकता है कि मैंने किसी को जो आप बोल रहे हैं आमान और विकास इनके नाम पर सिम दिला दिया गलती और किसी और को सिम देना गलती नहीं होती शर्त क्राइम होता है क्राइम मानता हूं सर लेकिन मेरे जाधत कस्टमर ऐसे ही कोलेज के यंग लड़के और लड़किया होते हैं जो आए दिन अपना मोबाइल नंबर और सर्विस प्रोवाइडर बदलते रहते हैं कोई भी मोबाइल कमपनी सस्ती स्कीम निकालती है ज्यादा दाटा देती है तो वो तुरंट चेंज कर देते हैं मैं भी उनको तुरंदे देता हूं तुरंदे देता हूं किसी और का सरेंडर के हुआ हुआ सिम बिरा किसी डोक्यमेंट के हमारे पस तो ऐसे किसी बंदे की मिसिंग रिपोर्ट नी शमशेट जी तो दस में से दो एक्टिव सिम्हमें इस लाश पर से मिले वो दोनों ही बटिंडे के दो लड़कों के देखिए आप और मैं दोनों बहुत अच्छे से जानते हैं कि किस तरह फरजी कागजात वाले मुबाइल नंबर कांड करने के लिए इस्तमाल मिला जाते हैं और फिर हम लोग कभी-कभी उन लोगों की तलाश में होते हैं दिनका केस से दूर-दूर तक कोई वास्ता ही नहीं होता हम आनते हैं शमशीर जी लेकिन हमारे हाथ में एक मर्डर केस है और ये ब्लाइंड केस हमें आपके शहर तक लेकर आया है अब आप लोग यहां तक पहुचे ही है तो मैं भी कोशिश करता हूँ ये पता करने के कि ये जो बंदा है ये पटिंडे का है भी ये नहीं सर इस अमन सिंग और विकास गुपता के लीट्स कहीं नहीं जा रही है हाँ शायद यही राधा होगा कातिल का इसलिए उसने विक्टिम की जेब में दस सिमकार डाल दिये ताके एक के बाद एक डेड लीट टोलती रहे पुलिस और बस गोल गोल चक्कर कारती रहे बिल्कुल पॉसिबला सर फिर भी मैंने अमन और विकास के लाके के पुलिस टेशन में जाके पूछताच की ऐसे किसी भी बंदे की कोई भी मिसिंग कम्प्रेंट नहीं की गई होगी शायद घरवाले अभी उसके लोटने का इंतिजार कर रहे है या शायद घरवाले जानते नहीं है कि बंदा मिसिंग है या शाद जानते हैं कि मिसिंग है पर कम्प्लेन नहीं करना चाहते एक मरा हुआ आदमी, अनाडेंटिफाइड, वो भी मर्डर विक्टिम है ये एक पहली है, एक जिक्सो पजर क्योंकि आपको पता ही नहीं असली स्टोरी क्या है आपको पता ही नहीं कि कहानी की शुरुआत कहां से हुई आपको पता ही नहीं कि ये आदमी क्यों मारा गया आपको पता ही नहीं कि इस कहानी की बड़ी कहानी क्या है पुलिस इन्वेस्टिगेशन भी किसी दूसरी जॉब की तरह ही होती है इसमें भी frustration हो सकती है, मायोसी हो सकती है पर investigating officer को अपना focus और patience पकड़ के रखना पड़ता है तहकीका तभी complete होती है जब कहानी का पूरी तरह से खुलासा होता है करते है सर, विक्टिम की फोटोग्राफ्स और डीटेल्स, जिपनेट पर अप्लोड कर दिए अगर भटिंडर से को रिस्मोंस नहीं आता है, तो हम बागे जगाओं पर तफ्ती शुरू कर सकते हैं लेली जल्दी पता लगाना होगा ये लाश किसकी है एक हफ्ता गुदर चुका है, शायद हमें बाड़ी को क्रिमेट करना पड़े है वे इंफर्मेशन तो हाथ लगे, ये बंदा काउन था, क्यों मारा गया और किसके हाथ हो मारा गया सर, सर, विक्टिम की फोडोग्राफ्स और डिटेल्स, जिपनेट पर अप्लोड कर दिए, अगर भटिंडर से कोई रिस्पोंस नहीं आता है, तो हम बागे जगाओं पर तप्तिर शुरू कर सकते हैं, लैली, जल्दी पता लगाना होगा ये लाश किसकी है, एक हपता गुदर रिस्पोंस आता है, एका आता है? पर आपकर? जो अधी आपकर? वह अधी हरे बहुत सारे निशान है लेकिन है वही है रानगड़ पुलीस टेशन सब्सक्राइब करते हैं यही है जी मेरा छोटा भाई लग्की गिल आप लोगवा घर भटिंडा के चंदनगर पुलीस टेशन के अंडर आता है इस लाश को मिले वे में नौ दिन हो चुके हैं आपने चंदनगर पुलीस टेशन में इसकी मिसिंग कम्प्लेंट नहीं दर्श करवाई क्यों लग्की वैसे काफियन लग्की मालम होता है वो अपने घर से कहीं जाने के लिए निकलता है और वहाँ पहुंचता नहीं और आप लोगों को कोई ख़बर ही नहीं वो इतने दिनों से गायो गए और आप लोगों ने उसकी मिसिंग कम्प्लेंट टक नहीं लिख वो नमर क्य किसी के पास नहीं है मतलब आप बाप हैं और आप भाई बड़े भाई ना तो आपके पास फोन नमर नहीं होगा तो किसके पास होगा पता नहीं जी लग्की हमें कभी कुछ बताता नहीं था ऐसा क्या करता था जो बताता ही नहीं था वो भी तू नहीं बताता था जी बस का प्राश में रहता है था हमेशा जब यह से पूछते हैं कहां जा रहा है तो कहता कि काम डुणने जा रहा हूं आप कहां चल दिया पुतर जी बाहर जाते वकत मर टोका करो बोला ना आपको लेकिन जा कहा रहा है बोलता क्यों नहीं हर बारी आप यही पूछते हो और हर बारी मेरा जवाब ही होता है काम डुणने जा रहा हूं पापाजी इस बारिशाद मिल जाए कुछ पर तेरा काम है कह जाओं अभी आपके पास लग्की का नंबर तक नहीं है जी कभी दिया ही नहीं उसने है वो हमेशा परिशान रहता था काम ढूंड रहा था लंबे अर्शे से उसके पास वो नंबर था भी है नहीं हम लोगों को यह नहीं पता उसकी जेव में से दस सिम कार्ड्स निकले है आपका चोटा भाई शिमला में कहां जा रहा था किसके साथ जा रहा था कौन सी नौकरीती कुछ तो पता होगा आप लोगों को सर्जी शिमला पूला यहीं बड़ी बात है घर तो वो संचुरात को सूने आता था था थोड़ा बुद्ध खावा लिया जोना कोई बाती नही आपको लेकर इंतम कुम्सों बेटा तो अब रहा नहीं जीते जीतों से समझ नहीं पाया है वो चला गया वो भी इस तरह तो उसका अंतिम संस्कार तो डंग से करने दीजिए विक्टम की पहचान उनके बाद भी सारे राज जो केते हों और सर फैमिली को फोन नमबर तक ना मालूम हो यह तो सीरिसली अजीब है सर फैमिली ने पोस्टर देकर हमें कॉन्टाट किया इससे पहले उनकी तरफ से यह जानने की कोई भी पहल नहीं हुई कि बंदा कहा है क् कि नहीं पहुंचा है सर इस फैमिली को इनों के मिष्टी जरूर है दुखदर्द का भी जारा दिखावा किया नहीं उन लोगों बस खोद आके बॉड़ी को इडेंटिफाई किये शायद पोस्टर देखने के बाद उनका जो प्लान हो से उन्होंने चेंच जो भी हो हमारे हम जानते हैं तो सिर्फ इतना कि विक्टिम का नाम लकी गिल था वो बठिंडा का रहने वाला था लेकिन वो यहां क्यों आया किसने मारा क्यों मारा यह सारे सवाल अभी जियों के तो ही है फैमिली की स्कैनिंग शूरू करो कि अब जी हम राना गन पुली स्टेशन से लखी गिल को किसने मारा जो कुछ भी पता था बता दो दिया हमने नहीं सब कुछ नहीं बताया आप से जादा तो आपके पडोसी ने बताया हमने बता रहे थे काफी बदनाम था आपका रड़का गलत काम करता था करता होगा शायद पर हमें कभी बताया नहीं ना हमें पता था उसके लाइन के बारे में आप मा हैं उसकी कुछ बोलेंगी नहीं लखी ने कभी लखी को कभी कुछ बोली नहीं पाए वो सुनता कहा था ना कुछ बोलता था अब तो सुनने बोलने के लिए कुछ रह भी नही बहुत कुछ रह गया, लग्य अप चाकर भी कुछ नहीं बोल सकता, और हम उसके सुनने ही सकते, लेकिन हम जानना चाहते हैं कि लग्य को क्यूं मारा गया। आप मेंसे किसी को नहीं पड़ी है ये जानने की, कि लग्की को किसने मारा और क्यों, इंसाफ नहीं चाहिए आप लोगों को, मैडम, हम खुछ सामने आये ना, उसकी पहचान करने के लिए, लाश भी ग्लेम की, हो गया सब कुछ, जो भी जजबाद थे, जो भी दुख था, एक कतल हुआ है, जो एक संगीन जूर्म है, उसके बारे में हमें कुछ नहीं पता, बस हमारा बेटा था, इसके अलावा, हमें उसके बारे में कुछ भी नहीं पता, कुछ गड़बड़ है सर इस घर में, वरना भटिंडा के एक बेरोजगार नो जवान को कोई हमारी जूरिजिक्शन में लाकर जान से क्यों मारेगा, कुछ और है इस किर्ष नहीं कुछ और है, इसमकाड वाला मन से, हमें घूर रहा है अजिए झाल रहा है यह अमान सिंग जरूर कुछ जानता है सर्ष एक केस कुछ औरी है यह लखी गिल करेक्टर था स्टोरी एश के कोई जबर्दस्त बोलो सॉप क्या है लोग है उच्छ नहीं अब तोड़ना चाहिए था अब तोड़ देते हैं सर कौन सी देर हो गई है प्लीज प्लीज मेरी बद सुनिये मैं बस खाली पता कर रहा था कि आप लोगों को लखी का घर मिला या नहीं अमने तो लखी का नाम भी ने लिया भी तक और इसे उसका घर भी पता है अब तू तो लंबा गया है सर प्लीज सर मेरी बात तो थो नहीं सर सर मैंने कुछ लिए कह सर सर प्लीज सर और विकास गुपता भी लखी को जानता था न मैडम मैं किसी विकास को नहीं जानता था हाँ मैं लखी को जानता था अच्छे से जानता था गब跟大家 में नहीं फसना जाता था सर फस तो छोड तु पूरी तरह से धस चुका है देख भे, हमसे जूट बुलकर हमको चकर कटवाने वालों पर हमको बहुत प्याराता है लोकप में, पता है ना तुझे? सर वो लकी ना ड्रक्स बेचता था, ड्रक्स पेडलर था हो सर बड़ी महंगी लथे सर, मैं भी लकी से ड्रक्स लिता था, पर सर जब मेरे पास पैसे नहीं होते थे ना तो मैं अब लकी का छोटा मोटा काम कर देता था ड्रक्स बेचता था? जी, और पेमेंट मेरी पूडियों में होती थी सर लकी को किस ने मारा? ये, ये सब नहीं पता मेडम मुझे, और वैसे भी सर मेरी लकी से पिछले दो महिने में कोई भी बातचित नहीं हुए, वो शायद मैं किसी दूसरे काम में भी जी था कौन सा दूसरा काम? वो सब नहीं पता सर तुझे लकी के बारे में सब कुछ पता था और तू फिर भी चुब बैठा रहा हुए, ये ये बात तो सभी जानते हैं, लकी तो फेमस था और फिर पूलिस भी तो जानती उसके बारे में ये चंदर नगर थाने का तो पता नहीं, पर आप वो गुर्जवत कॉली थाने जा के पता कीजी, शायद वहां पर उसका कुछ रिकॉर्ड मिल जाएगा, वहां की पुलिस ने कई बार उसको अंदर भी किया, तो पूरी तरा से अंदर से खता गया, अगर मैंने तुझे अं शबनम, शबनम कौन है? शबनम आपको लखी के पारे में सब कुछ बताईगी, शबनम प्रीतम नगर में रहती है, धंदा करती है सर, लखी मरता था उस पर, अगर मुझे कुछ पता होता, या मेरा उसमें हाथ होता, तो मैं भाग जाता ना, आप लोगों का पीछा थोड़ कि मर गया है, और फिर जब उसका पूस्टर देखा, तो मैं और भी जादा डर गया, समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं, उसके बाद आप दोनों को देखा तो आप दोनों के पीछे हो लिया, तसलिय हुई ये जानकर कि आपको लखी का घर मिल गया, तू नहीं भागा होगी, समझ गया सर, सुजाता मैं गुर्जोट कोलिटी पूली स्टेशन जा रहा हूँ, तुम्ही शबनम के रेक्टर से मिल जी सर, केस खुल रहा है सुजाता, अब इस लक्की की स्टोरी का दूसरा ध्याश शुरू हो रहा है, ये पूरी हिस्ट्री है, लक्की किल की, चटा हुए हिस्टी शीट था, ड्रक्स का धंदा था इसका, बड़ी ची बात, ये रिकॉर्ड्स हमाने समने पहले नहीं आए, घंडी कर जगा बजाएगी, आपको पहले ही यहाँ पाया जाने चाहिए था, जबनम, जी, लक्की गिल को करीब से जानती थी, मुझ से तो कहत सिर्फ मुझ पर मरता है, अब नहीं मरेगा, वो मरग चुका है, मारा गया है अंदरा बार अंदर जा चुका था है, हम बार बार उसको ड्रक बेचते पगड़ते, बेल हो जाती सलेगी, फिर वो ये ड्रक्स का दून था, और अब मर गया कब हुआ ये, कैसे, कहा हुआ ये, सवाल मैंने पूछना है, जवाब तूने देना है, ये बता लग्की को किस ने मारा और क्यों, वो मुझ से धंदे की बात नहीं करता था, सिर्फ मज़े के लिए आता था, अच्छा, अभी तो कह रही थी मरता था तुछ पर, अरे मैडम, वही मर्दवाला मनना, शादी करूंगा, बड़ी-बड़ी बाते, ये और वो, मैं तो सुन्दी तक नहीं थी, हम दोनों एक ही नाउपे सवार थे, मैं धंदा वो ड्रक्स, और कर जानूगी उसके बार में, क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या भूब पैसे लेकर आने वाल करने जा रहा हूं, पर उसके बाद, हम दोनों सपने ना देखने की ट्रेनिंग बहुत जल्दी मिल जाती है माइ-लाइन में मैडम, फिर भी वो कहते है ना, असान नहीं होता सपने ना देखना, तो मैं उसकी राह देख रही थी, और अब समझ आ गया, कि दस दिन से मेरा फोन क्यों नहीं उठा रहा था, दस सिम कार्ट मि मेरे पस लगी का वो नंबर था जो भी यूज कर जा रहा था, वैसे वो कपड़ों से जादा नंबर बदलता था, नंबर दे उसका, हूं यह लगी गिल का क्रिमिनल बैग्राउंड, इस मुर्डर मिस्ट्री को और भी गहरा कर रहा, और मुझे ऐसा कि मुलाग रहा, कि इस मिस्ट्री में कोई और भी हिस्ट्री चुपी, द्रक्से भी बड़ी, तर लगी के करिंट नंबर के कॉल रिकॉर्ड जाते हैं, इस कहानी के और भी पन्ने खुलेंगे, देखते हैं कहा ले जाते हैं पन्ने, एक ड्रक्स बेशने वाला इस्टी शीटर, आकरिया से कौन सा बड़ा हाथ मारने वाला था, सर्फ, कुछ निकला फोल निकॉर्ट, पैसे से डिरेक्ट तो कुछ नहीं है, लेकिन एक नंबर है जिस पर लगातार उसकी बात हो रही थी, और वो शब्नम का नंबर नहीं है, फिर, कोई लैंड लाइन नंबर है, भटेंडा के किसी क्लब का, हालो, जेके रीक्रियेशन क्लब, लखी हिल का नाम सुना है, आप, पुलिस, जी, सुना तो है, इस क्लब से हमें कोई ऐसी लीड मिल सकती है, जो हमें उसके कातिल तक पहुंचा, हाँ, हाँ, सर, यही है, रेगुलर है, अक्से यहां कहलने आता है, क्या कहलने आता है, पूल, यहां, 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 किस के साथ कहलता था, इसका कोई फ्रेंड है, हम उससे बात करना जाते है, सर अब मंजीत से बात कर सकते है, ऊधना शाथ में आते दे और साथ ही में जिलते थे, अब तू खेल या ना खेल, कोई फर्क नहीं बाइंदा, because the champion is here, बेटे. अभी कहा, Manjit, तेरी दिल्ली बहुत दूर है अभी. अब तू अब नबर आपके पास? Sorry sir, मेरे पास नमबर तो नहीं है, लेकिन हाँ, आप शाम को आक एक बार ट्राइ कर सकते है, वह यह रेगिलर्ली आता है, कल भी आया था. अब बताओ, वेर इस दे चैंपियन? वेर जी वेर? वेर? ठहर जा काके, अभी गेम खतमनी हुए है. है अब बताओ, हेलो यार कौन हो भाई बॉल अखो यार पुलिस टेशन हमाच्छल प्रदेश्ट केस अब शुरू हुआ मंजीत हरोडा हमारा अगला लीड था जो हमें लकी गिल की कहानी में गहराई तक ले जाने वाला था दस दिन तक हमारी कस्टडी में जो अनाडेंटिफाइड लाश पड़ी थी उसकी ना सिर्फ पहचान हुई बलके आगे चलकर एक बहुत बड़े कांड का पिटारा भी खुला कोई भी केस फाइल तब तक क्लोज नहीं होती जब तक सारी कड़िया मिल नहीं जाती केस सुलज नहीं जाता लकी की कहानी में और कितने ट्विस्ट है एक जवान आदमी का कतल हुआ था ऐसा आदमी जिसका क्रिमिनल अतीद था पर क्या सिर्फ ड्रग्स लकी का अतीद था या कुछ और भी ये केस पुलिस को काफी दूर तक ले जाने वाला था परफेक्ट क्राइम के भ्रम को तोड़ने के लिए पुलिस वहाँ पर कैसे पहुंची इस इन्वेस्टिगेशन की पूरी डिटेल हम आपको बताएंगे परसों रात सी आईडी के एपिसोड के बाद याद रखें कल याने के शनीवार 31 दिसंबर को क्राइम पिट्रोल सतर्क का एपिसोड तेलेकास नहीं होगा अब मैं अनूप सोनी आपसे बिदा लेता हूँ फिर मलाकात होगी तब तक सुरक्षित रहें सतर्क रहकर एक अच्छे नागरे का फर्जदा करें और देखते रहें क्राइम पिट्रोल सतर्क सबखेग को सीख हम सब को जैहिद झाल झाल झाल